दोस्तों इस वीटियो में हम जानने वाले हैं कि कौन सा ड्राइफ फूड क्या फाइदा दोस्तों देता है तो चलिए जान लेते हैं नमबर वन है दोस्तों काजू जहां दोस्तों काजू वीटामिन E से बरपूर होता है और इसमें एंटी एजिंग प्रोपर्टीज होती है काजू के सेवन से तोचा खीली रहती है और बुड़ापा जल्द हावी नहीं होता है काजू का सेवन अगर आप करते हैं तो ये आपके शरीर में कोलेस्टरोल और ब्लड सुगर को नियंतरित करता है वजन गटाने, सिरदर्द और हाई बीपी की समस्या को दूर करने के लिए काजू काफी मददगार होता है तो अगर आपको ये समस्या है तो आप काजू का प करी होता है ये खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाता है साथ ही रक्तर संचार को नियंतरित करता है बादाम फेंपडों की बीमारी से बचाता है और ये मोटा पे कोलेस्टरोल उच्छ रक्त चाप असामाइन रक्त चाप और सुगर पर काबू पाने में काफी कार पूर होता है पिस्ता आपको खतरनाक पराबेंगनी कीर्णों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है ये आपको इसकिन कैंसर समेत त्वचा की तमाम समस्याओं से चुटकारा दिलाता है पिस्ता ब्लड सुगर लेवल को नियंतरित रखता है ये पाचन तंत्र को मजबूत करता है इसके प्रोटिन और फाइबर आपके दिल को सुरक्षित रखते हैं दिल की भीमारियों को दोस्तों दूर रखते हैं नेक्स्ट रहे दोस्तों किस्मिश में मौजूद विटामिन एए पोटेशियम मेगनीशियम फासपोरस और आयरन आपके शरीर के लिए बहुत ही लाबकरी होते हैं ये खून को भी बढ़ाता है साथ ही एनिमिया से भी आपको बचाता है इससे रक्त संचार जो होता है नियंत्रित रहता है किश्मिश के सेवन से आखे हमीशा जवान रहती है तरो ताजा रहती है और दात की विमारियों से भी किश्मिश का सेवन दोस्तो होते हैं अन्य ड्राइफूर्स की तरह अख्रोट के भी कई फाइदों होते हैं लेकिन ये खास तोर पर यादास्त को बढ़ाने में और कोल्डियो वैस्कुलर यानि रिदय संबंदी बीमारियों से बचाने में आपकी काफी मदद करता है अगर आप अख्रोट का सेवन करते हैं तो आपको ये लाप मिलते हैं और आखरीय दोस्तों मुंगफली मुंगफली में दोस्तों विटामिन्स, मिनरल्स, निट्रियन्स और एंटी ओक्सिडेट काफी अच्छी मात्रा में होते हैं इसमें विटामिन B, कॉंपलेक्स, नियासिन, राइबो फ्लेमिन, थियामिन, विटामिन B6, विटामिन B9 और पेटो थैनिन एसिड पाया जाता ह मुंगफली का अगर आप सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर में कबज को दूर करता है, पाचन शक्ति को मजबूत करता है, कोलेस्ट्रोल को नियंत्रित करता है, मुंगफली आपके शरीर में हड्डियों को मजबूत करती है, साथ ही हार्मोन्स का संतुलन बनाए रखती है तो दोस्तों ये थे कुछ ड्राइब फूट्स जिनका अगर आप सेवन करते हैं तो आपको क्या लाब हो सकता है ये हमने आपको बताया अगर आपको जनकरी पसंद आई हो तो चैनल जरूर सस्क्राइब करें धन्यवाद